हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे MCS-015 का दिसंबर 2022 का सॉल्यूशन, ठीक है। तो आज हम लोग देखने वाले क्वेश्चन नंबर 3। तो देखिए ये क्वेश्चन क्या कर रहा है, write an application in response to an advertisement in the newspaper the Tribune for the positive position of bank manager, also attach your CV, ठीक है। तो मैंने इसका June 2023 का भी करवाया था, तो उसमें भी ऐसा ही क्वेश्चन था, लेकिन उसमें आपको अप्लीकेशन लिखने नहीं बोला था, तो उसमें मैंने आपको बता दिया था सीवी कैसे करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए अप्लीकेशन भी लिखने बोल रहा है, किसके रिस्पॉन्स में, तो आपने एक एडवर्टाइजमेंट देखा है न्यूज़ में, आ, एक जॉब के लिए जिसका है पोजीशन बैंक मैनेजर का है, ठीक है। बैंक मैनेजर का जॉब का आपने एक एडवर्टाइजमेंट देखा है और आपको उसका क्या बोलते हैं अप्लीकेशन लिख के देना है कि भाई मैं इंटरेस्टेड हूँ, मेरे को ले लो, ठीक है, सिंपल। तो देखिए कैसे लिखोगे आप, इसको भी लेटर के फॉर्म में लिखते हैं। तो जैसे सबसे पहले तो अपना नाम, ठीक है, यहाँ पे अपना नाम लिख दिए, अपना एड्रेस दे देंगे, वही सिटी स्टेट जिप कोड दे दिए और डेट दे दिए, ठीक है। फिर एक लाइन छोड़िएगा और वहाँ पे फिर वो उसका नाम दे दीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए रैंडमली किसी का नाम दे दिया आप जिसने ये किया है। उसके बाद फिर बैंक का नाम दे दीजिएगा, कोई भी रैंडम नाम बैंक का ही दीजिएगा, लेकिन ये नहीं कि कुछ भी रख देंगे, बैंक का नाम सुरेश रख दिया आप, <laughs> ऐसा मत कीजिएगा। कोई बैंक का नाम, कोई भी बैंक का एड्रेस, आप अपने घर के ही आसपास का किसी बैंक का एड्रेस दे दीजिएगा, सिटी स्टेट जिप कोड। ये कोशिश कीजिएगा ये दोनों ना सेम हो आपका, सिटी स्टेट और जिप कोड एक ही शहर का लोगे ना, इसलिए, ठीक है। उसके बाद आ गया यहाँ पे डायरेक्ट आप लिखना शुरू करोगे डियर, यहाँ पे जो भी है उनका नाम दे दीजिएगा। तो देखिए शुरू करते हैं यहाँ से। तो I am writing to express my interest in the bank manager position advertise in the the Tribune on date, ठीक है। तो देखिए पहला लाइन आपने शुरू क्या किया है कि I am writing to express my interest, ठीक है। आपको जो आपने जो मेरे को एडवर्टाइज़ किया था ट्रिब्यून में इस तारीख को, मैं उसके लिए इंटरेस्टेड हूँ, ठीक है। With a solid background in banking and a successful track record, I believe I am well suited for this role, ठीक है। तो आपने लिख दिए हैं कि आपका जो आप पहले भी बैंक में काम कर चुके हैं और आपका रिकॉर्ड बहुत सॉलिड है, इसलिए आपको लगता है कि इस रोल के लिए आप सबसे बेहतर हो, ठीक है। उसके बाद देखिए in my previous role as your previous position, आप कुछ भी लिख दीजिएगा, लिख दीजिएगा ब्रांच मैनेजर, ठीक है। एट प्रीवियस बैंक, किसी भी बैंक का नाम लिख दीजिएगा, for example State Bank of India, ठीक है। I mention one, one और टू की अचीवमेंट्स, कुछ भी लिख दीजिएगा कि मैंने, अ, उस बैंक में, अ, काफ़ी इंटरेस्ट रेट ये कर दिया था, मैंने लोगों को बहुत ही प्रोत्साहन कर दिया था, लोग बहुत सारे आए थे, है ना।
मैंने बैंक के जो एम्प्लॉय होते हैं उसको बहुत ही वेल रखा था, वेल सेटल मेंटेन करके रखा था, उस तरह से कुछ भी लिख दीजिएगा। माई एकेडमिक, उसके बाद देखिए माई एकेडमिक बैकग्राउंड इंक्लूड्स, आप डिग्री दे दीजिएगा अपना, कोई किस फील्ड से वो दे दीजिएगा और कौन सी यूनिवर्सिटी से वो दे दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए I like how bank name, ये जो बैंक जिसमें आप लिखे हो उसका bank name is committed to mention something specific about the bank, ठीक है। तो आप उसमें कुछ भी लिख सकते हैं कि इस बैंक आप जिस बैंक में अप्लाई कर रहे हो इस बैंक का क्या आपको अच्छा लगता है, ठीक है, तो वो लिख दीजिएगा। उसके बाद लिखेंगे I love to be a part of this of your team, I have attach my resume या C V, thank you for considering my application, I look forward to the possibility of discussing my suitability for this role in a person, ठीक है। तो ये जो लास्ट वाला है ये आपका लगभग आपसे कोई भी एप्लीकेशन बोलेगा तो ऐसा ही सेम रहेगा, है ना। उसके बाद देखिए ये दो, ये जो ऊपर वाला पार्ट है ये भी आपका बिल्कुल सेम रहेगा। आपसे यहाँ पे बैंक में पूछेगा तो बैंक का दे दीजिएगा, कोई और किसी ऑफिस का बोलेगा तो यहाँ पे ऑफिस का नेम दे दीजिएगा, ऑफिस का एड्रेस दे दीजिएगा, बाकी ये सब तो आपका सेम ही रहेगा, ठीक है। तो देखिए इसका जो लिखने का तरीका होता है ना वो बहुत मैटर करता है, ठीक है। तो अगर आप मान लीजिए ये लिख देते हो, ऊपर वाला पार्ट ये लिख दिए, ठीक है, उसके बाद मान लेते हैं ना कि ये जो मेन है, ये जो पार्ट है बॉडी वाला पार्ट, ये आपको नहीं आ रहा है, ठीक है, ये ना आपको नहीं बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है कि क्या लिखे, तो क्या कीजिएगा ना आप हल्का सा एक लाइन, ठीक है, एक लाइन यहीं से उठा के, क्वेश्चन से ही उठा के, ये मैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूँ जिनको कुछ नहीं आता है, क्योंकि मुझे कमेंट्स आते हैं कि मेरे को तो बिल्कुल ही इंग्लिश नहीं आता है तो मैं क्या करूँ, तो ये उन लोगों के लिए कि जिनको बिल्कुल ही इंग्लिश नहीं आता है। तो आप लोग ये कीजिएगा कि ये सब तो आपको ये सब लिख दीजिएगा, ठीक है, उसके बाद ये भी लिख दीजिएगा, उसके बाद अगर ये बिल्कुल ही नहीं आता आपको तो हल्का सा दो तीन लाइन लिखिएगा और उसके बाद ये लास्ट का लिख दीजिएगा सिंसियरली योर नेम, ठीक है। तो अगर आप ये जो फॉर्म को, ये जो है ना इसको फॉलो करोगे ना, तो अगर ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है तो आपको तीन चार मार्क्स तो मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत मायने रखा है कि आपने कैसे लिखा है, ठीक है। बॉडी में आप मान लीजिए नहीं कुछ लिख पाए हो फिर भी आपको तीन चार मार्क्स मिल जाएगा। तो यही होता है। हालांकि ये तो देखिए कितना सिंपल मैंने लिखा है, आप आराम से पढ़ के समझ रहे होगे। यहाँ पे मैंने अलग-अलग छोटा-छोटा पैरा में लिखा है, आप चाहोगे तो ये इस पैरा को ऐसे ही नेक्स्ट लाइन पे ही लिख सकते हो, ठीक है, यहाँ से शुरू करके यहाँ से इस तरह से, या फिर जैसे मैं लिखा हूँ वैसे लिख सकते हो, बस इतना ही लिखना है। और उसके बाद देखिए बोल रहा है अटैच योर सीवी, ठीक है, सीवी मतलब वही रिज्यूम। तो रिज्यूम तो आपको, रिज्यूम तो बिल्कुल सिंपल है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है MCS015 का, और ये एकदम बहुत ज़्यादा ईजी है। रिज्यूम मतलब क्या, अपना डिटेल देना, नाम, father, father's name, mother's name, देखिए वही लिखे हैं हम। तो नेक्स्ट में आप क्या कीजिएगा, रिज्यूम, तो वही नेम, अपना नेम दीजिएगा, इसी तरह से लिखिएगा, ब्लैक ब्लू का यूज़ कीजिएगा, इसमें थोड़ा अच्छा सा बनाइएगा।
सीवी को, ठीक है। नेम को ब्लैक से लिखे, अपना नाम को ब्लू से लिखे, फादर्स नेम को ब्लैक से, इस तरह से, ठीक है। देखिए नेम, उसके बाद फादर्स नेम, मदर्स नेम, अपना प्रेजेंट एड्रेस दीजिएगा, ठीक है, परमानेंट एड्रेस जो वो भी दीजिएगा। तो ये दोनों अलग भी हो सकता है, ये दोनों सेम भी हो सकता है, फिर भी आप ऐसे बना के लिखिएगा, इतना लिखिएगा, ठीक है। प्रेजेंट एड्रेस इसको फॉलो कर लीजिए, और ये बहुत सिंपल है, देख लीजिए। उसके बाद फिर ईमेल दे दीजिएगा, date of birth, sex, marital status, nationality, religion, ठीक है। तो ये सब लिख दोगे बेसिक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आएगा एकेडमिक क्वालिफिकेशन, इसको एकदम अच्छे से बनाना है, ठीक है। तो सबसे ऊपर हेडिंग दे देंगे एकेडमिक क्वालिफिकेशन। उसके बाद इसको ना टेबल के फॉर्म में बनाइएगा ये चीज़ को, पहले लेवल, फिर लाइन कीजिए, ईयर, लाइन कीजिए, यूनिवर्सिटी, लाइन कीजिए, इस तरह से एकदम टेबल फॉर्म में बनाइएगा। आप अभी तक जो जो किए हो ना, अभी आप बी सी ए कर रहे हो तो हो सकता है आप टेंथ किए होगे, फिर ट्वेल्थ किए होगे, उसके बाद बी सी ए कर रहे हो, तो ऐसे आप लिख दीजिएगा। जो आपका सबसे ऊपर है, मतलब जो आपने लास्ट में किया था ना, सबसे लास्ट में अभी लेटेस्ट में, उसको सबसे ऊपर लिखिएगा। तो अगर मान लीजिए आप टेंथ ट्वेल्थ किए हो तो पहले क्या ख़त्म हुआ है आपका, लास्ट में अभी प्रीवियस क्या ख़त्म हुआ है, ट्वेल्थ, तो उसको सबसे ऊपर लिखिएगा ट्वेल्थ, उसके बाद टेंथ। अब मान लीजिए आपने ट्वेल्थ के बाद कोई डिप्लोमा डिग्री किया है, उसके बाद बी सी ए कर रहे हो, तो आप पहले क्या लिखोगे, डिप्लोमा वाला, उसके बाद पीछे क्या किए थे ट्वेल्थ, और उसके पीछे क्या था टेंथ। तो इस तरह से लिखना है आपको, ठीक है। किस ईयर में पास किए थे वो, कौन सा यूनिवर्सिटी या स्कूल था वो, और यहाँ पे कौन सा डिवीज़न था। तो आप डिवीज़न भी लिख सकते हो, परसेंटेज भी लिख सकते हो, कुछ भी लिखिए आप, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। डिवीज़न लिखोगे तो कैसे, first, first division, first division, second division, कुछ भी इस तरह से हो गया। एकदम टॉप टेबल के फॉर्म में बनाइएगा एकदम अच्छे से। उसके बाद देखिए यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस, इसको भी ऐसे हेडिंग दीजिएगा, और उसके बाद इसको पॉइंट में लिखिएगा वर्क एक्सपीरियंस को। और मान लीजिए आपने कोई वर्क नहीं किया है ना, फिर भी कुछ भी लिख दीजिएगा, ऐसे एक दो तो वर्क एक्सपीरियंस लिख ही दीजिएगा कि आपने किसी शॉप में वर्क किया है, ठीक है। इस तरह से कुछ भी लिख दीजिएगा, ऐसे झूठ मूठ का भी लिख दीजिएगा, लेकिन वर्क एक्सपीरियंस में कुछ तो लिख दीजिएगा, ठीक है। किसी शॉप में, मतलब आप मान लीजिए बोलो आप किसी मेडिकल शॉप में किए हैं या किसी ग्रॉसरी शॉप में किए हैं, लिख दीजिएगा इस तरह से। उसके बाद फिर लैंग्वेज, जो आपको लैंग्वेज आता है तो आप इसमें लिख दीजिएगा हिंदी, इंग्लिश, या फिर अपना जो भी लैंग्वेज जानते हो आप, तेलुगु वगैरह। उसके बाद हॉबीज़ में आ, लिख दीजिएगा कुछ भी हॉबी आपको जो पसंद है, है ना। Video games, playing video games, cricket, doll के साथ खेलना, है ना, टाइम पास करना, मोबाइल चलाना, टिकटॉक देखना, रील्स देखना, ये इस तरह से आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका सीवी। सीवी हमेशा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री, एप्लीकेशन लिखने बोला, मैं बता दिया हूँ जिनको जो पूरा लिख सकते हैं वो, जिनको बिल्कुल ही नहीं आता है एकदम ही, आप जो बोलते हो कमेंट में कि मेरे को हल्का सा ही इंग्लिश नहीं आता है, तो उन लोग के लिए भी बता दिया हूँ क्या करना है, ठीक है। सीवी भी लगा दिए, रिज्यूम बोलिए, सीवी बोलिए, इसको अच्छे से लिखिएगा ब्लैक ब्लू से, और कोशिश कीजिएगा एक ही पेज में लिखने का सीवी को, ठीक है। इसको बढ़ाइएगा मत, एक डेढ़ पेज में। और मान लीजिए सिर्फ सीवी लिखने बोल रहा है ना, तो एक डेढ़ पेज कर दीजिएगा, वरना एक पेज में भी लिखोगे तो दस में दस ही मिलेगा, कम नहीं मिलेगा।
ठीक है, तो यही था क्वेश्चन नंबर थ्री। आशा करते हैं वाला वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। और हाँ, ये वाला अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको पता है क्या करना है, मुझे इंस्टा पे मैसेज कीजिए, इस वीडियो का लिंक कॉपी कीजिए डायरेक्ट, ठीक है, इंस्टा पे पेस्ट कर दीजिए और बोलिए मेरे को ये वाला पीडीएफ चाहिए, मैं आपको ये पीडीएफ दे दूंगा। फ्री पीडीएफ नहीं है, पेड पीडीएफ है, तो आप वहाँ पे पे करोगे और मैं यहाँ पे पीडीएफ आपको दे दूँगा वहाँ पे। और हाँ, मैंने इसका जून 2023 का भी करवाया है, तो आप लोग अगर ये वीडियो, ये प्लेलिस्ट कंप्लीट करोगे तो उसको भी ज़रूर एक बार देख लीजिएगा, इससे आपको आइडिया हो जाएगा कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। ठीक है, तो बस इस वीडियो के इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।